नमस्कार मित्रों, मैं Lalit Dhanawat प्रस्तुत हूँ आपके समक्ष हमारे टॉपिक Sindhu Ghati sabhyata के भाग दो के साथ। Sindhu Ghati sabhyata के भाग एक में जो पहले हमारा वीडियो है उसमें हम जो Sindhu Ghati sabhyata है उसके नामकरण के बारे में, उसके विस्तार के बारे में, उसका कालक्रम क्या रहा उसके बारे में, और उसकी विशेष बात जो एक विशेषता जो थी उसकी, उसका Sindhu Ghati sabhyata का नगरीय होना, उसका लेआउट प्लान, उसके नगर विन्यास के बारे में हम लोगों ने बातचीत की थी आपसे। हम आ, हमारी चर्चा के बिंदु मुख्य रूप से जो रहे थे ये रहे थे, और अब जो चर्चा के बिंदु हमारा आगम ये है वो Sindhu Ghati sabhyata के समाज के बारे में हमारा अब आपके सामने है। आज हम लोग जो चर्चा करेंगे वो सैंधव समाज की चर्चा करेंगे कि Sindhu Ghati समाज उस काल का कैसा समाज था, समाज में क्या स्थितियां थी, क्या वो समाज आज भी वर्तमान स्थिति में कोई फॉलो होता है या नहीं होता है, उसकी बात आज हम करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सैंधव समाज का जो मुख्य आधार था वो परिवार था। सैंधव समाज का जो मुख्य आधार था वो परिवार था, और परिवार उस समय जो थे वो संयुक्त परिवार प्रणाली का प्रचलन था, क्योंकि उत्खनन के दौरान हमें कुछ इस प्रकार के अवशेष मिले हैं, जैसे एक साथ कई चूल्हों का मिलना, बड़े चूल्हों का मिलना, जो इस बात को शो करता है कि यहाँ संयुक्त परिवार प्रणाली का प्रचलन रहा था। सैंधव समाज में चार प्रकार की प्रजातियां निवास किया करती थी। नंबर वन भूमध्य सागरीय, number two proto Australoid, number three alpine और नंबर फोर मंगोलाइट। ये चार प्रकार की प्रजातियों का निवास यहाँ पर था, जिनमें सबसे ज़्यादा सर्वाधिक रूप जो आबादी थी वो भूमध्य सागरीय प्रजाति की संख्या यहाँ सबसे ज़्यादा थी। मोहनजोदड़ो जो सभ्यता है जो पाकिस्तान के अंदर वर्तमान में स्थित है, इस मोहनजोदड़ो सभ्यता के उत्खनन के दौरान आ, कुछ ऐसे अवशेष मिले जिनसे यह आधार बनाया गया कि यहाँ जो समाज था वो समाज चार वर्गों में मुख्य रूप से इतिहासकारों के द्वारा विभाजित किया गया। पहला उसमें विद्वान, विद्वानों में जो शामिल थे वहाँ के पुजारी, वैद्य, ज्योतिषी, जादूगर, ये इसके अंदर शामिल थे। दूसरा था योद्धा वर्ग, तीसरा था व्यापारी वर्ग, चौथा था शिल्पकार या श्रमिक वर्ग। इस प्रकार पूरा समाज चार वर्गों में विभाजित था। इससे सिद्ध होता है कि वर्ग व्यवस्था सैंधव समाज के अंदर प्रचलन में हमारे थी उस समय। वहाँ उस वर्गों में जब देखा गया शिल्पकार और श्रमिक जो वर्ग है, जो कि जो निचला जो टीला जो मिला वहाँ वो निवास किया करता था लेके, तो वहाँ एक हड़प्पा नामक जो स्थल है, हड़प्पा स्थल से खुदाई के दौरान हमें श्रमिक बस्तियों के अवशेष मिलते हैं। दूसरी बात, हड़प्पा से ही कई प्रकार के मकान मिले हैं। पिछली वीडियो में मैंने बताया आपको कि वहाँ मकान ऐसे हैं जो तीन से चार कमरों वाले भी हैं और दो मंजिला ऐसे मकान भी मिले हैं जिनके अंदर तीस-तीस कमरे भी हैं। मकानों में सभी में लगभग आंगन मिले हुए हैं। तो विशाल मकान और लघु मकान, हड़प्पा के अंदर खुदाई के दौरान ऐसा पता लगा है कि वो मकान एक साथ हैं, पास-पास हैं, विशाल मकान और लघु मकान। इससे सिद्ध होता है उन दोनों का पास होने से कि ऊंच और नीच के अंदर ऊंच नीच का भेदभाव उस समाज के अंदर मौजूद नहीं था। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि यदि हम दास प्रथा की तलाश करने की कोशिश करें तो दास प्रथा का चलन सैंधव समाज के अंदर नहीं था। इतिहासकार मार्टिमर हिलर जो हैं वो दास प्रथा जो है, दास प्रथा का बिल्कुल नकारते हैं। वो दास प्रथा, सॉरी, मार्टिमर हिलर जो हैं उन्होंने दास प्रथा को माना है। वो ये मानते कि दास प्रथा जो रही है सैंधव समाज के अंदर रही है, किंतु सीताराम राव जो हैं वो इस बात से असहमत हैं कि दास प्रथा सैंधव समाज के अंदर थी। ये मानते हैं कि दास प्रथा का चलन नहीं था क्योंकि विशाल मकानों का और छोटे मकानों का एक साथ होना वो इस बात को शो करता है कि छोटे और बड़े का कोई भेदभाव सैंधव समाज के अंदर नहीं था। सैंधव समाज के जो लोग थे वो बहुत ही शांतिप्रिय लोग थे। उनका आहार में देखा जाता है तो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के उनके आहार थे। लेकिन सैंधव समाज के लोग युद्ध या झगड़ा या आक्रमण इस प्रकार के जो कार्य थे वो उनसे दूर रहा करते थे। उनका ध्यान जो था सबसे ज़्यादा व्यापारिक गतिविधियों के अंदर रहा करता था। इसीलिए सैंधव जो समाज है वो समाज आर्थिक रूप से अधिक संपन्न हमें मिला है। हम उसको आगे देखेंगे अभी कि उसके आर्थिक संपन्नता का आधार बेस क्या था लेके। सैंधव समाज की एक खास बात ये देखी जाती है लेकर के, एक मुख्य रूप से क्वेश्चन जो पहले काफ़ी बार जो पूछा जा चुका है कि सैंधव समाज कैसा था, तो सैंधव समाज मातृसत्तात्मक समाज था, सैंधव समाज मातृ प्रधान समाज था। रीजन क्योंकि खुदाई के दौरान सबसे ज़्यादा जो मूर्तियां मिली हैं वो महिलाओं की मिली हैं, वो मूर्तियां नारियों की मिली हैं। उससे सिद्ध होता है लेके कि ये समाज कैसा रहा है, मातृसत्तात्मक समाज रहा है। क्वेश्चन की दृष्टि से एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आता रहता है और आता बहुत इंपॉर्टेंट अपना स्थान वो रखता है लेके, मोहनजोदड़ो के से खुदाई के दौरान एक कांस्य नर्तकी की प्रतिमा वहां से मिली है जिसका निर्माण लगभग ढाई हजार ईसा पूर्व हुआ था।
इसका जो निर्माण हुआ था वो ढाई हजार ईसा पूर्व हुआ था। देखिए इस लगभग इसकी जो ऊंचाई है वो 10.5 सेंटीमीटर के करीब इसकी ऊंचाई है। इतिहासकार अर्नेस्ट मेके के द्वारा 1926 में इसे खोजा गया था। खोज के दौरान अर्नेस्ट मेके को यह प्रतिमा मिली थी। अभी 2017 के दौरान भारतीय पुरातत्व अनुसंधान जो परिषद है उसमें ये बात सिद्ध की गई है कि लेके ये जो प्रतिमा है ये माता पार्वती से इसका संबंध जोड़ा गया है लेके कि इस प्रतिमा को लेके, क्योंकि यहाँ इस प्रतिमा में जो स्क्रीन पर आप लोग आप देख रहे हैं इसमें देख रहे हैं कि ये जो प्रतिमा है ये नृत्य नहीं कर रही है। ऐसा कहा गया है कांस्य नृत्य की प्रतिमा है, ये नृत्य नहीं कर रही है लेके, क्योंकि इसके जो आभूषण है इस आभूषण से पता लगता है कि जो इसका बायां हाथ है इस बाएं हाथ के अंदर चूड़ियां पूरे हाथ के अंदर हैं, दायां जो हाथ है ये बैक में इसके लगा हुआ है लेकर के। लेकिन ऐसा महसूस किया जाता है, ऐसा कहा गया है कि लेकिन ये नृत्य है, लेकिन आ, इसके व्यापार के दृष्टि से देखा जाए तो नृत्य इसका कोई व्यापार नहीं रहा, ऐसा इतिहासकारों का इसका मानना है। लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे गए हैं वो इसी आधार पर पूछे गए हैं लेकर के कांस्य नर्तकी की प्रतिमा कहाँ से मिली है, तो उसका जो उत्तर होता है वो होता है मोहनजोदड़ो होता है। लेके सैंधव समाज के जो लोग थे, सैंधव समाज के लोगों में महिला और पुरुष आभूषणों का जो चलन था, महिला और पुरुष दोनों ही धारण किया करते थे। हड़प्पा से खुदाई के दौरान एक कंगन और छह लड़ियों वाला हार वहां से मिला है। अन्य आभूषणों भुजबंद, कड़ा, हंसुली, कर्णफूल, इस प्रकार के जो आभूषण हैं ये मिले हैं यहाँ से। आभूषण महिला और पुरुष दोनों ही धारण किया करते थे। यहाँ एक विशेष इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको खासतौर पर ध्यान रखना है कि श्रृंगार के अंदर जो महिलाओं का श्रृंगार का सामान होता है, चूंकि महिलाएं श्रृंगार किया करती थी, उस श्रृंगार के सामान विशेष क्वेश्चन हमारा यह आता है लेके कि लिपस्टिक के जो अवशेष है वो कहाँ से मिले हैं, तो वो मिले हैं चन्हूदड़ों से। चन्हूदड़ों से खुदाई के दौरान लिपस्टिक के अवशेष मिले हैं। सैंधव समाज के लोग जो श्रृंगार और आभूषण पसंद लोग थे लेके, सैंधव समाज के लोगों के खान पान पर यदि हम नज़र डालते हैं तो वहाँ हमारे अवशेषों में जो फसलें हमें मिली हैं वो गेहूं, जौ, चावल, बाजरा, इसके अवशेष वहाँ मिलते हैं। कालीबंगा से खुदाई के दौरान गेहूं और जौ के अवशेष मिले हैं। गुजरात के अंदर चावल और बाजरा, इसके अवशेष कहते हैं कि गुजरात के अंदर जो चलन था वो चावल का चलन सबसे ज़्यादा था। सैंधव समाज के लोग जो व्यापार प्रिय लोग थे, व्यापार किया करते थे, लेकिन ऐसा ही नहीं है, वो अपने मनोरंजन के लिए भी अपना समय कुछ निकाला करते थे। उस समय में गाना बजाना जुआ खेलना या पासा खेलना, इस प्रकार के उनके मनोरंजन के साधन थे। इसमें पासा जो खेल है वो सबसे प्रमुख खेल माना जाता था। विशेष तौर पे एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन के रूप में हमें ध्यान रखना है कि सैंधव समाज का प्रमुख खेल क्या था, तो वो था पासा। विशेष तौर पे इसे ध्यान रखें। इस प्रकार से क्या है कि समाज जो हम देखते हैं सैंधव समाज की जो पोजीशन थी, जो मातृ प्रधान मातृ सत्तात्मक समाज था, लेकिन आगामी जो चैप्टर हमारा वैदिक सभ्यता आएगा तो सैंधव सभ्यता के बाद जब वैदिक सभ्यता का युग जब आया तो एक सामाजिक परिवर्तन हुआ, और सामाजिक परिवर्तन ये हुआ कि मातृ सत्तात्मक से समाज पितृ सत्तात्मक हो गया, और यानी कि समाज में पुरुष प्रधानता आ गई। पहले मातृ प्रधान समाज था, महिलाओं की प्रधानता उस समाज के अंदर थी। तमाम खुदाई के दौरान सबसे ज़्यादा नारियों की मूर्तियां मिलने के आधार पर हम इस बात को कह सकते हैं। लेकिन सैंधव समाज में, Sindhu Ghati sabhyata में जो नेक्स्ट टॉपिक पर हमें आज चर्चा, अब जो हमें चर्चा करनी है वो धर्म और दर्शन के आधार पर करनी है कि धार्मिक स्तर पर उनका जो बेस है वो किस प्रकार का है। सैंधव काल के अंदर my dear student ध्यान दीजिए, टोटमवाद का प्रचलन था। एक टोटमवाद शब्द आता है, टोटमवाद के अर्थ ये होता है, साधारण शब्दों में आप समझें कि जहाँ जब जहाँ वृक्ष, पक्षी, पशु पूजा जो की जाती है ये टोटमवाद के तहत मानी जाती है लेकर के। तो चूंकि यहाँ वृक्ष पूजा भी है, जो पवित्र वृक्ष पीपल माना जाता था, फाख्ता नामक पवित्र पक्षी, वृषभ जो कुबड़दार जो बैल है जिसे कुबड़दार वृषभ है, उसकी पूजा यहाँ की गई है लेके। तो ये एक तरीके से इतिहासकारों ये मानते हैं कि टोटमवाद के अंदर स्थिति को लेकर के चलते हैं। लेकिन इतिहासकार सर जॉन मार्शल जो हैं उन्होंने यहाँ ये कहा है कि यहाँ मातृदेवी संप्रदाय का प्रचलन रहा है। हमें एक प्रतिमा, वो प्रतिमा मोहनजोदड़ो की खुदाई के दौरान जो मिली है, उस प्रतिमा के सिर पर पंखे के समान एक फैला एक आवरण है जो कि एक देवी के रूप में प्रकट होता है। <clears throat> इतिहासकार वेंकटेश उन्हें दीप लक्ष्मी उन्हें नाम देते हैं। जॉन मार्शल ने उन्हें पृथ्वी देवी के रूप में माना है। एक और नारी की प्रतिमा मिली है, उस नारी नारी की प्रतिमा के गर्भ से एक पौधा निकलता दिखाया गया है। वह प्रतिमा भी मोहनजोदड़ो से खुदाई के दौरान मिली है और वो जो प्रतिमा है वो नारी के गर्भ से जो पौधा निकल रहा है वो उर्वरता का प्रतीक माना गया है, लेके एक देवी देवी के रूप माना गया है। जो मातृ देवी की जो प्रतिमा मिली है उन प्रतिमा के पास एक व्यक्ति आ, खड़ा हुआ है जिसके हाथ में तलवार है, पास में एक बकरे जैसा एक जानवर है, हाथ में जो तलवार लिया हुआ है। इससे सिद्ध होता है, इतिहासकार ये सिद्ध करते हैं कि शायद बकरे की वो बलि दे रहा है, तो कहते हैं मातृ देवी जो हैं उनके समक्ष बलि का प्रचलन रहा है। तो ऐसा माना जाता है कि सैंधव समाज के अंदर बलि का प्रचलन था। मोहनजोदड़ो से एक पद्मासन मुद्रा में विराजमान एक योगी राज की प्रतिमा मिली है।
आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इन योगीराज प्रतिमा जो कि पद्मासन मुद्रा में एक चौकी पर विराजमान है, इनकी तुलना जो की गई है वो भगवान शिव से की गई है। इतिहासकारों का मानना है कि ये क्योंकि लिंग पूजा या शिवलिंग पूजा का जो चलन है वो सैंधव सभ्यता में रहा है, इसलिए इतिहासकार जो हैं वो इन योगीराज की प्रतिमा का जो संबंध है वो भगवान शिव से जोड़ते हैं। यहाँ इस प्रतिमा में छह जानवरों के चित्र अंकित हैं, छह जानवर हैं, दो इसके अंदर पक्षी हैं। दो पक्षियों की स्थिति, दो पक्षी मोर जो आप इसमें देख रहे हैं, बाकी छह जो दो हिरण हैं, एक बाघ है, एक इसमें भैंसा है, एक इसमें गेंडा है, इस प्रकार से क्या है, एक हाथी है। तो छह प्रकार, छह जो जानवर हैं वो इसके अंदर मिलते हैं और दो पक्षी यहाँ पर मिलते हैं। आपको विशेष तौर पर ये ध्यान रखना है कि जानवरों की संख्या इसमें छह है और पक्षी इसमें संख्यात्मक रूप से इसमें दो हैं और दो पक्षी जो हैं वो मोर हैं। तो इनकी जो तुलना की गई है वो की गई है भगवान शिव से। तो चूंकि भगवान शिव की पूजा उस समय की जाती थी, इसलिए अभी मैंने आपको बताया कि जो कांस्य नर्तकी की जो प्रतिमा मिली है उनकी जो तुलना की गई है, ऐसा माना गया है लेकिन कि ये माता पार्वती की प्रतिमा रही है। ये स्थितियां हैं। तो ये जो चलन है, जॉन मार्शल जो रहे हैं उन्होंने ये कहा है कि ऋग्वेद में भगवान शिव के एक रूप एक रुद्र के रूप में मिलता है या रुद्र शिव के रूप में हम उनको बोलते हैं, तो कहते हैं रुद्र शिव के रूप में इन्हें माना गया है। सैंधव समाज के अंदर मूर्ति पूजा का प्रचलन था, लेकिन सैंधव समाज के लोग मंदिर निर्माण कला से परिचित नहीं हैं। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो हमें खास तौर पे ध्यान रखना है कि मूर्ति पूजा, ये कंसेप्ट वाला क्वेश्चन है कि मूर्ति पूजा का प्रचलन तो था लेकिन मंदिर निर्माण सैंधव समाज में नहीं था, क्योंकि सैंधव समाज के लोग मंदिर निर्माण कला से परिचित नहीं थे। हमारे इतिहास के अनुसार मंदिर निर्माण कला का जो विकास होता है वो गुप्त काल में होता है। गुप्त काल हमारा नेक्स्ट वीडियो रहेगा, नेक्स्ट क्लास रहेगी, तब हम देखेंगे। यहाँ आपको विशेष तौर पर दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, हर स्टूडेंट्स इस बात को ध्यान रखें, अपने नोट्स में इसको ध्यान रखें या नोट्स में इसको नोट कर ले अपने बुक बुक में कि मंदिर निर्माण का, का निर्माण कला का प्रचलन नहीं था, मंदिर निर्माण कला से वो परिचित नहीं थे। मंदिर निर्माण कला का विकास हमारे जो होता है वो गुप्त काल के अंदर होता है। मंदिरों में जो शिखर का जो प्रयोग हुआ वो भी गुप्त काल के अंदर हुआ था। मैंने भी कहा कि हमारे सैंधव समाज में टोटमवाद का प्रचलन था और टोटमवाद वो है कि जिसके अंदर जिसमें पक्षी पूजा की जाती है, जो वृक्ष पूजा की जाती है या आत्माओं की पूजा की जाती हो, वो टोटमवाद में आता है। यहाँ हम पूजा के खुदाई के दौरान पूजा के जो प्रमाण मिले हैं वो प्रमाण शिवलिंग, शिवलिंग की पूजा वैसे भारत के अंदर जो अवशेषों के आधार पर पता लगता है कि प्रागैतिहासिक काल से होती रही है, लेकिन ऐसा एग्जाम्पल हमारे पास आता है, क्वेश्चन बनता है कि शिवलिंग पूजा का प्रथम प्रमाण या लिंग पूजा का प्रथम उदाहरण किस काल से मिलता है, तो my dear students ये आप ये ध्यान रखेंगे, आपका आंसर होगा सैंधव सभ्यता, Sindhu Ghati sabhyata. पवित्र वृक्ष जो माना जाता था वो पीपल, सैंधव समाज, और आज भी यदि हम देखते हैं तो आज वर्तमान में भी पीपल को एक पवित्र वृक्ष के रूप में हम पूजते हैं। लेकिन डे यानी शनिवार के दिन हम लोग जो है पीपल के जो वृक्ष है उसमें तेल का दिया जलाते हैं, तो उसकी पूजा की जा रही है। यानी कि ये पूजा साढ़े चार हज़ार यानी कि चार हज़ार छः सौ वर्ष के करीब भी पूजा की जा रही थी पीपल की, और आज भी की जा रही है। नाग पूजा का प्रचलन भी उस समय था। फाख्ता एक सफ़ेद पक्षी था, तो कुबड़दार वृषभ एक पवित्र पशु के रूप में माना जाता था। इनकी पूजा जो की जाती रही है वो सैंधव समाज के अंदर की जाती रही थी, उस समय की जाती रही थी। सैंधव समाज में यज्ञ और हवन का प्रचलन था या नहीं था? क्या यज्ञ उस समय हुआ करते थे धार्मिक गतिविधियों के तहत? तो आप ध्यान रखिए, यज्ञों का प्रचलन था, यज्ञ उस समय हुआ करते थे। यज्ञ वेदी जिन्हें हवन कुंड भी हम कहते हैं, उसके अवशेष हमें कालीबंगा और लोथल से मिलते हैं। सिक्के कुछ मिले हैं, उन सिक्कों पर धुआं के निशान मिले हैं, जिससे सिद्ध होता है कि उस समय धार्मिक विधि विधान के तहत यज्ञ वगैरह किए जाते थे। लोथल से खुदाई के दौरान तीन बर्तन पर एक सर्प की आकृति मिली है, जिससे सिद्ध हो रहा है कि नाग की पूजा का प्रचलन उस समय रहा है। सैंधव समाज में ताबीज जो थे उसका प्रचलन भी था, ताबीज भी धारण किए जाते थे गले में, बाजू पर, और स्वास्तिक चिन्ह, स्वास्तिक चिन्ह जो कि एक सातिया होता है, लेकिन जो हिंदू धर्म में एक पवित्र चिन्ह माना जाता है, वो उस चिन्ह का चलन भी सैंधव काल के अंदर था। इस प्रकार सैंधव समाज की, सैंधव समाज की गतिविधियां जो उस काल में चल रही थी, आज वर्तमान आधुनिक जो समाज है उसमें भी हमें देखने को मिलती है। ग्रामीण परिवेश के क्षेत्रों में तो काफ़ी रूप में हमें इसको देखने को मिलता है। सैंधव समाज के सैंधव Sindhu Ghati sabhyata की दो विशेषताएं जो रही हैं, एक जो मैंने कहा नगर नगर विन्यास और आज का जो समाज है वो तो तुलना करें तो आज वर्तमान में स्थिति रही है। मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा इस बात को लेके कि Sindhu Ghati sabhyata के काल में जो एक लेआउट प्लान जो बनाया जाता था, नगर को बसाने का जो प्लान बनाया जाता था, उसके लिए एक बड़ा एग्जाम्पल हमारे राजस्थान की जो राजधानी है जयपुर, उसमें जो जयपुर शहर है वो मोहनजोदड़ो सभ्यता के आधार पर बसा हुआ है। राजस्थान का जिला अलवर, जिला अलवर में जो भानगढ़ है उस भानगढ़ के अंदर भी हमें उस प्रकार की व्यवस्था देखने को मिलती है। आज वर्तमान में भी जब नगर विकास न्यास या यूआईटी किसी प्रकार का कोई कॉलोनी का लेआउट प्लान बनाती है तो लगभग लगभग Sindhu Ghati sabhyata की जो उस समय का जो प्लान है वो फॉलो होता है, क्योंकि सैंधव समाज के अंदर मोहनजोदड़ो के लिए कल मैंने आपको फैक्ट में बताया, जो पिछले वीडियो में बताया था लेके, कि वहाँ की सड़कें 9.15 मीटर चौड़ी थी और फुट में यदि हम देखें तो लगभग लगभग 30 से 35 फीट की सड़कें वहाँ पर चौड़ी रही हैं। आज भी देखा जाता है तो जब वर्तमान में नगर विकास न्यास के द्वारा जब कोई लेआउट प्लान तैयार किए जाते हैं तो उनकी भी लगभग 30 फीट की सड़कें मिनिमम उसमें रखी जाती हैं, तो ताकि और सड़कें इस प्रकार से रखी जाती है, खुला वातावरण रहे ताकि हवा का आगमन बिल्कुल सही प्रकार से हो सके और सड़कों की सफाई भी आसानी से हो सके लेके। तो उस प्रकार का नगर विन्यास यानी कि लेआउट जो उस समय चल रहा था उसको फॉलो आज वर्तमान में भी किया जाता है लेके। उस समाज के अंदर जो गतिविधियां का हम लोग काम में ले रहे थे या पूजा के रूप में, उनका चलन आज तक वर्तमान तक भी मौजूद है। इसलिए सैंधव सभ्यता को एक बहुत ही विकसित सभ्यता के रूप में देखा जाता है। सैंधव सभ्यता की प्राचीनता जो रही है वो मिस्र सभ्यता, मेसोपोटामिया सभ्यता, इन सभ्यताओं से प्राचीन स्थिति के अंदर रहा है। अग्रिम बिंदु जो चर्चा का है हमारा, वो सैंधव समाज की हम लोग अर्थव्यवस्था के बारे में बात करेंगे कि सैंधव समाज के अंदर अर्थव्यवस्था का आधार उस समय क्या था, कि सैंधवकालीन जो अर्थव्यवस्था है वो कैसी थी। सैंधवकालीन जो अर्थव्यवस्था है, किसी भी अर्थव्यवस्था के जो आधार होते हैं वो कृषि उसका आधार होता है, पशुपालन भी उसका आधार होता है, व्यापार वाणिज्य भी आधार होता है। यानी कि जिससे अर्थ आता हो वो अर्थव्यवस्था का आधार बनता है। लेकिन सैंधव समाज के अंदर अर्थव्यवस्था के तीन आधार थे। नंबर वन जो आधार था वो आधार था उसका कृषि। नंबर दूसरा जो आधार था वो आधार था पशुपालन, और तीसरा जो आधार था वो था व्यापार। पशुपालन और व्यापार, इनकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे। पहले हम लोग बात करते हैं कृषि की, कि सैंधव समाज के अंदर कृषि जो की जाती थी वो किस प्रकार से थी। तीन व्यापार के तीनों प्रकारों में हमें विशेष तौर पे क्वेश्चन ये ध्यान रखना है कि सैंधवकालीन अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार यदि हमसे पूछा जाता है प्रश्न तो उसका आधार होगा कृषि, न कि पशुपालन, न कि व्यापार। सबसे मुख्य आधार कृषि माना गया। हमें यहाँ फसलों में देखते हैं गेहूं, जौ मुख्य रूप से इसकी फसलें मिलती हैं। चावल के भी कुछ प्रमाण मिले हैं, चावल की भूसी के प्रमाण मिले हैं, वो हम आगे चर्चा करेंगे। गेहूं में जो प्रजाति है वो ट्रिटिकम कॉम्पैक्ट्स और स्फेरोकोकम, हमें खासतौर पे ध्यान रखना है, ये दोनों गेहूं की प्रजाति हैं। ट्रिटिकम कॉम्पैक्ट्स और स्फेरोकोकम जो है, ये दोनों प्रजातियां आज वर्तमान में पंजाब के अंदर आज भी इस प्रजाति के गेहूं, इस प्रकार इस किस्म के जो गेहूं हैं उनकी पैदावार की जाती है लेकर के।
धान यानी कि चावल से जनरली ये माना जाता है कि सैंधव समाज के लोग, चूँकि इसके पूर्ण रूप से प्रमाण अभी नहीं मिले हैं कि वो मानते गए परिचित थे, लेकिन हम खुदाई के दौरान आगे देखते हैं तो कुछ इतिहासकारों को ये मानना है ये उत्तरकालीन एक स्थिति हो सकती है कि धान की एक भूसी जो वहाँ बर्तनों पर लिपटी मिली है लोथल और रंगपुर की खुदाई के दौरान, वो धान की भूसी मिली है, लेकिन धान का जो स्पष्ट प्रमाण एक जो मिला है वो उल्लास, उल्लास जो उत्तर प्रदेश के अंदर पड़ता है उस स्थल से मिला हुआ है इसमें। लेकिन कुछ इतिहासकारों की मान्यता जो कहा है कि मैंने, मैंने अभी आपसे कहा कि स्पष्ट रूप से जो प्रमाण उल्लास जो मिला है इसको उत्तरकालीन स्थिति के अंदर माना जाता है, लेकिन प्रश्न हमारे सारे के सारे अलग-अलग हैं। धान भूसी के अंदर बात की जाती है तो लोथल और रंगपुर से होगा, और धान के स्पष्ट प्रमाण की बात होगी तो वो उल्लास से होगा। बाजरा के जो प्रमाण मिले हैं वो बाजरे के प्रमाण हमें लोथल, रंगपुर, रोजदी और गुजरात, रोजदी ये जो गुजरात के जो क्षेत्र हैं यहाँ से मिला है। बाजरे की छह किस्में उस समय बोई जाती थी, लेकिन किस कृषि में एक सबसे महत्वपूर्ण जो कृषि हमें देखने को मिलती है वो है कपास। सूती वस्त्र उद्योग हमारे भारत का एक प्राचीनतम उद्योग रहा है और सूती वस्त्र उद्योग का जो बेस होता है वो कपास होती है। कपास उगाने का जो श्रेय है वो सैंधव निवासियों को ही जाता है, यानी कि विश्व को कपास से जो परिचय कराया वो परिचय सैंधव निवासी, निवासियों ने कराया, सैंधव समाज के लोगों ने कराया था। कपास को यूनानी जो है वो सिंडन कहते हैं। फिर रिपीट कर रहा हूं, कपास को जो यूनानी है वो सिंडन के नाम से जानते हैं। मेसोपोटामिया में जो नाम दिया गया कपास को वो सिंधु के नाम से जाना जाता है। लेकिन तो कपास ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमें खास तौर पे ध्यान रखना है कि कपास से, कपास से जो परिचय विश्व का जो कराया था वो सैंधव निवासियों ने कराया था, और कपास उगाने का जो श्रेय जाता है वो सैंधव निवासियों को जाता है। सिंडन जो शब्द प्रयोग किया गया है वो कपास के लिए किया गया है, ये शब्द यूनानियों के द्वारा दिया गया है और मेसोपोटामिया में कपास को, अ, सिंधु शब्द के नाम से उसको जाना जाता था। खेती जो की जाती थी, खेती के अंदर आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं कि जो उपकरण है ये खेती के सैंधव समाज के अंदर खेती के उपकरण रहे हैं। हल जो खेती के लिए हल था वो लकड़ी का हल प्रयोग किया जाता था। खुदाई के दौरान मोहनजोदड़ो और बनावली जो है इन दोनों स्थलों से हमें जो मिला है वो मिट्टी के हलों के अवशेष मिले हैं। लेकिन जो हल है लकड़ी के हलों से, चूँकि ज़मीन जो थी उस ज़मीन में नमी थी, नमी रहा करते थे, तो जिसे आसानी से खेती वहाँ जो ज़मीन की जुताई हो जाया करती थी तो आसानी से खेती वहाँ पर की जाती थी लेकर के। तो लकड़ी के हलों से दूसरा, खेती के जो उपकरण हैं उन उपकरणों का निर्माण पाषाण और कांच से निर्मित उपकरणों का प्रयोग किया जाता था। तो इन उपकरणों के प्रयोग से, चूँकि अभी मैंने कहा कि जो खेत ज़मीन में नमी होने के कारण इनका आसानी से इस प्रकार के जो औजार है उनका प्रयोग कर लिया जाता था। कालीबंगा जो राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के अंदर स्थित एक सभ्यता स्थल है, जो कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद खोजित प्रथम स्थल माना जाता है। पूर्व हड़प्पा कालीन जो स्थल है उसे कालीबंगा के नाम से हम जानते हैं। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से इसका ये आता है कि दोहरी खेती या ग्रिड खेती या इसको हम जालनुमा खेती के नाम से भी हम इसको हम जानते हैं। इसके जो अवशेष हैं यहाँ एक साथ दो फसलें यहाँ ली गई हैं। तो जो दोहरी खेती के जो अवशेष मिलते हैं, जो प्रमाण मिले हैं, वो कालीबंगा से मिले हैं। सैंधव समाज में जो अनाज है, अनाज को विनिमय का माध्यम था, लेन देन जो हुआ करता था, एक्सचेंज जो होता था, विनिमय जो होता था, वो अनाज के रूप में होता था। प्रशासन जो है, जो शासकों के द्वारा जो कर लिया जाता था सैंधव काल में, वो भी वो अनाज के रूप में ही लिया जाता था। यानी कि सैंधव समाज के लोग अपनी सरकार को जो कर दिया करते थे वो कर भी अनाज के रूप में ही दिया करते थे। लेखे एक शब्द आता है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, कि खतिया क्या है। दरअसल अनाज रखने का जो स्थान जो हुआ करता था या अनाज रखने का जो पात्र होता था उसे खतिया के नाम से जाना गया, उसे खतिया कहते थे। अनाज से को जो पीस के जो आटा जो बनाया जाता है, आटा पीसने के लिए जो वृत्ताकार जो चक्की है, उस चक्की के दो पार्ट हमें खुदाई के दौरान मिले हैं और वो दो पार्ट मिले हैं लोथल से। ध्यान रखिए, वृत्ताकार चक्की के जो दो पार्ट मिले हैं वो कहाँ से मिले, वो लोथल से मिले हैं। सैंधव समाज की अर्थव्यवस्था का जो दूसरा आधार हमने आपको बताया कि वो पशुपालन, पशु क्या पशुपालन समाज के अंदर होता था, तो आप ध्यान रखिए सैंधव समाज के लोग पशुओं का पालन किया करते थे, पशु पालते थे। कौन कौन से पशु थे जिनकी पालना की जाती, जिनको पाल, पाला जाता था सैंधव समाज के लोगों द्वारा? हाथी, बैल, गाय, हिरण, भैंसें, कुत्ते, सुअर, भेड़, बकरी, खरगोश आदि पशुओं के अवशेष हमें अलग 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 स्थानों से मिलते हैं जिनको सैंधव समाज के लोगों द्वारा पाला जाता था। हाथी भी एक पालतू पशु था। हाथी का कपाल जो कि रोजदी गुजरात से मिला है, ऐसा देखा गया अवशेषों के दौरान देखा गया कि हाथी का जो पालन होता था वो आज का जो वर्तमान गुजरात है वहाँ पर हाथी का पालन किया जाता था। जो मोहरें नहीं हैं उन मोहरों पर सबसे ज़्यादा जो अंकन मिलता है पशु का वो है कुबड़दार वृषभ।
इसका अंकन सबसे ज़्यादा मिलता है। यह हमारा पूर्ण प्रश्न है। हमें अंकन में जो देखने में नहीं मिला है वो दो अंकन ज़्यादातर देखने में मिलते, एक तो ऊँट और दूसरा घोड़े का अंकन नहीं मिलता है। ऊँट के घोड़े के लिए बात मैं भी आपसे करूंगा। ऊँट का जो जीवाश्म है वो मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा, सुरकोटड़ा इन क्षेत्रों से मिला है। गेंडा का जो एकमात्र गेंडा जो मिला हुआ है वो आमरी से मिला है। ये एक विशेष इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमें अब ध्यान रखना है कि गेंडे के जो अवशेष हैं या जो उसकी जीवाश्म जो मिला है वो आर-, आमरी से मिला हुआ है। सैंधव समाज के लोग जो आर्यों का प्रिय पशु था और वो था अश्व, यानी कि घोड़ा, उस घोड़े से अपरिचित थे। ये एक विवादास्पद प्रश्न आ जाता है क्योंकि ये भी प्रश्न क्लियर है, कई बार एग्जाम्स में आ चुका है कि सैंधव समाज के लोग किस पशु से परिचित अपरिचित थे या किस पशु से परिचित नहीं थे, तो उसका आंसर घोड़ा होता है। लेकिन खुदाई के दौरान हमें इस प्रकार के अवशेष मिले हैं और इस प्रकार के अवशेष कौन से हैं? मोहनजोदड़ो से घोड़े की अस्थियां मिलती हैं, लोथल, लोथल और रंगपुर, लोथल और रंगपुर से मृण मूर्ति जो है घोड़े की मिलती है, सुरकोटड़ा से घोड़े की अस्थियां मिली हैं और राना घुंडई से घोड़े का दांत मिला है। घोड़े के दांत एक जबड़ा जो मिला हुआ है, पूरे उसमें दांत हैं, तो जिसे सिद्ध होता है वो घोड़े के, घोड़े का जबड़ा है, घोड़े के दांत हैं वो। यहाँ हमारे क्लास के पढ़ाने के दौरान एक बच्चों के मन में एक जिज्ञासा आ जाती है कि एक तरफ हम लोग ये कह रहे हैं कि सैंधव समाज के जो लोग हैं वो अश्व से अपरिचित रहे हैं, अश्व को नहीं जानते थे। एक फिल्म अभी हाल ही में एक फिल्म बनी है मोहनजोदाड़ो, यदि उसके अंदर आप देखेंगे तो वह एक सीन आपको फिल्म में मिलेगा, उसके अंदर वो आता है लेके कि एक जो कुछ घोड़े सफ़ेद कलर के घोड़े हैं उसके अंदर वो लेके आते तो सैन एक ला रहे होते हैं मोहनजोदाड़ो जो नगर रहा है उसके अंदर, तो वहाँ के लोग उस जानवर को यानी कि घोड़े को बहुत अपनी मानी कि अचंभित, एक अचंभे भरी नज़रों से देखते हैं और ये पूछते हैं लेके ये क्या है, तो वहाँ से उसे एक आंसर जो मिलता है एक कलाकार के द्वारा, तो वो मिलता है ये घोड़ा है। वो उसको घोड़ा शब्द कह के घोड़ा शब्द इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इससे सिद्ध होता है कि वर्तमान में उस फिल्म में भी जो दर्शाया गया है फिल्म निर्देशक के द्वारा, और उसमें ये दर्शाया गया कि घोड़े से वो परिचित नहीं थे, क्योंकि घोड़े यदि हम ये मानते हैं कि भारत में बहुत सारे घोड़े यदि होते तो उसके एक नहीं दो नहीं कई घोड़ों के अवशेष मिलना चाहिए, लेकिन कुछ प्रमाण इस तरह के हमारे मिले हैं जिससे इतिहासकार इस, इसमें एक राय नहीं हो पाते हैं या उस पर पहुंच नहीं पाते हैं कि क्या वास्तव में अश्व जो है वो हमारे यहाँ की उत्पत्ति है या नहीं है। लेकिन अब तक ये सिद्ध हुआ है लेकिन कि जो अश्व जो घोड़ा है वो भारत की उत्पत्ति नहीं माना गया है। लेकिन तो यहाँ से मान तो कहते हैं कि सैंधव सभ्यता के लोग अश्व से परिचित नहीं थे। मैं आपको ये बात क्लियर अब कर चुका हूँ।
दूसरा, शिल्प का, शिल्प कला जो है, शिल्प कला भी का प्रचलन जो था, तो क्योंकि शिल्पकार यहाँ मौजूद रहे हैं, जिसका नाम कशीरों के नाम से हमने आपको बताया कि कांसा और टिन मिला करके जो तांबा और सॉरी टिन मिलाकर जो कांसे का जो निर्माण जो हुआ उस समय, तो उसको जो कसेरे थे, तो कई प्रकार के शिल्प, वो वो भी शिल्पकार थे, तो जिससे क्या है कि शिल्पकारी का विकास यहाँ पर हो चुका था। दूसरा, मनके बनाने का जो कारखाना, उसके अवशेष दो जगह में मिलते हैं, एक चन्हूदड़ो जो पाकिस्तान क्षेत्र में है, एक लोथल गुजरात के अंदर। ये क्वेश्चन भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि सैंधव समाज से खासतौर पे ऐसे स्टूडेंट्स जो इस समय रीट की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान का जो एग्ज़ाम है उसमें जो रीट की तैयारी करने वाले हैं, वो विशेष तौर पे ध्यान रखिए कि सैंधव समाज से, वैसे सभी एग्जाम में ऐसा होता है कि सैंधव समाज से ज़्यादातर जो क्वेश्चन आते हैं वो अवशेषों पर आधारित आते हैं, या उन अवशेषों के बारे में विभिन्न इतिहासकारों का मत क्या रहा है, राय क्या रही है, उसके बारे में ज़्यादातर पूछा जाता है। तो आपको विशेष तौर पे रीट वालों को खास तौर पे ध्यान रखना है, क्योंकि रीट के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है जो आपको पढ़ना है। तीसरा जो भाग जो हमारा होता है सैंधवकालीन अर्थव्यवस्था का, वो है मित्रों व्यापार एवं वाणिज्य। हमने भी इसी वीडियो के प्रारंभ में मैंने अभी कहा आपसे कि सैंधव सभ्यता के लोग जो थे वो शांति प्रिय थे। साम्राज्य विस्तार उनकी नीति नहीं थी, साम्राज्य विस्तार उनका कोई विचार भी नहीं था, लेकिन ना ही वो कहीं आक्रमण की नीति को अपनाया करते थे। सैंधव समाज के लोग ज़्यादातर जो ध्यान दिया करते थे वो व्यापार पर ध्यान दिया करते थे, इसलिए उनके जीवन में खुशहाली थी, उनका जी उनका जो जीवन है वो समृद्ध था, आर्थिक तमाम संसाधनों से वो समृद्ध थे, क्योंकि उनका व्यापार बहुत अच्छे स्तर पर चल रहा था। लेकिन तो सैंधव सभ्यता में समृद्धि का जो आधार माना गया वो माना गया व्यापार एवं वाणिज्य। व्यापार आंतरिक व्यापार भी हुआ करता था, व्यापार जो था विदेश व्यापार भी था। विदेश व्यापार की स्थिति यह है कि हम जो हमारे भारत का जो व्यापार था वो मिस्र, मेसोपोटामिया, क्रीट सभ्यता के लोगों से व्यापार यहाँ पर हुआ करता था। व्यापार का जो माध्यम था वो दो माध्यम थे, एक माध्यम जलमार्ग था, एक माध्यम सड़क मार्ग था। जलमार्ग मेसोपोटामिया से व्यापार करने के लिए जल माध्यम का प्रयोग होता था और मेसोपोटामिया पर प्रवेश के लिए जो मुख्य बंदरगाह था वो था उर। आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि उर नामक जो बंदरगाह की स्थिति क्या है, तो मेसोपोटामिया के प्रवेश हेतु जो बंदरगाह था वो उर बंदरगाह था। मिस्र से लोथल के निवासियों के द्वारा मिस्र से व्यापार किया जाता था।
हड़प्पा और जो मोहनजोदड़ो, जो कि सैंधव सभ्यता के दो प्रमुख नगर हैं, ये व्यापारिक दृष्टि से बहुत ही प्रसिद्ध नगर थे, बहुत महत्वपूर्ण नगर थे। सैंधव समाज में जैसे मैंने कहा कि लेके व्यापार जो जल मार्गों से किया जाता था और सड़क मार्गों से किया जाता था। बलूचिस्तान, राजस्थान, गुजरात में जो सामान पहुंचाया जाता था, जो माल पहुंचाया जाता था, वो जानवरों के माध्यम से सड़क मार्ग के द्वारा ही पहुंचाया जाता था। लेकिन जो बाहर जो व्यापार, विदेश जो व्यापार होता था, वो जो समुद्र के माध्यम से जो जल मार्गों से किया जाता था, तो उसका जो बेस है लोथल गुजरात से। एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको यहाँ भी ध्यान रखना है, गोदीबाड़ा जिसे हम डॉकयार्ड बंदरगाह भी कहते हैं, लेकिन उसके जो अवशेष मिले हैं वो मिले हैं गुजरात से। व्यापारी वर्ग जो व्यापार किया करता था तो निश्चित है सामान तोलने का काम भी किया था, बाट भी वहाँ हमें मिले हैं खुदाई के दौरान। तराजू के जो पलड़े हैं मोहनजोदड़ो और लोथल, इन दो स्थलों से खुदाई के दौरान हमें पता लगा तराजू के जो पलड़े हैं वो हाथी दांत के बने हुए थे। तो हाथी दांत के बने हुए पलड़ों पलड़े जो थे वो मोहनजोदड़ो से मिले हैं। विदेश से जो व्यापार आप जो हुआ था वो हमारा मेलुहा, दिलमुन, मकन से था। मेलुहा को आज वर्तमान में जो पहचान की जाती है वो सिंध से की जाती है। दिलमुन की जो पहचान की जाती है वो बहरीन द्वीप से की जाती है और मकन की जो पहचान की जाती है वो बलूचिस्तान से की जाती है। अभी मैंने कहा कि जैसे मिस्र से जो व्यापार है वो लोथल के जो लोथल के जो लोग हैं वो मिस्र से व्यापार किया करते थे, क्योंकि लोथल यहीं से एक गोरिल्ला की मृणमूर्ति ममी मृणमूर्ति ममी मिली है, जिसका संपर्क कहते हैं कि इससे सिद्ध होता है कि उनका जो परिचय, जो संपर्क था वो मिस्र से उनका होता है। क्रीट सभ्यता से भी हम व्यापार, सिंधु सभ्यता के व्यापार जो लोग हैं वो व्यापार किया करते थे। इस प्रकार सैंधव सभ्यता के अंदर अर्थव्यवस्था के जो मुख्य आधार जो कृषि रहा, लेकिन अर्थव्यवस्था का आधार जो था पशुपालन भी था, अर्थव्यवस्था में जो व्यापार और वाणिज्य भी था। आपको प्रश्नों को खासतौर पे विशेष तौर पर अपने नोट्स बना लेना है, ध्यान रखना है कि मुख्य जो आधार था वो कृषि था और पशुओं में अश्वों को लेकर के प्रश्न वहाँ आता रहता है और हाथी के कपाल के अवशेष की वहाँ भी बात की जाती है और इधर व्यापार वाणिज्य में पूरा परिदृश्य आपके सामने मौजूद है। अपने विचार। डियर स्टूडेंट्स, अब हमारी चर्चा का जो विषय है वो है सैंधवकालीन राजनीतिक व्यवस्था।
कि सैंधव काल में क्या किसी सरकार का कोई शासन था, क्या सरकार नामक कोई संस्था सैंधव काल के अंदर थी, क्या सर, क्या कोई राजा था जिस राजा का वहाँ शासन था, क्या कोई राजा जनता से कर लिया करता था, क्या राजा की कोई मंत्री परिषद थी, उस मंत्री परिषद के जो मंत्री थे क्या राजा को किसी प्रकार की सलाह दिया करते थे। इस प्रकार के जो चर्चा है वो हमारी राजनीतिक व्यवस्था के तहत रहेगी। यहाँ बात यहीं से मैं स्टार्ट करता हूँ। विशेष बात यहाँ यह है कि राजा या मंत्री परिषद का होना या विभिन्न मंत्रियों के विभिन्न पदों का होना, हमारे इस प्रकार का प्रमाण हमारे खोज के दौरान कोई नहीं मिल पाया है जिससे इतिहासकार ये सिद्ध कर सकें कि वहाँ किसी प्रकार की कोई एक व्यवस्था, सरकार की कोई व्यवस्था रही है या नहीं। लेकिन इतिहासकारों ने जो अवशेषों के आधार पर जो बात कही है, वहाँ का जो शासन समझाया है, उसे मैं आपको आपके समक्ष अब रख रहा हूँ और उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। सैंधव समाज, जो सैंधव साम्राज्य या सैंधव जो सभ्यता जो थी, उसके तीन बड़े महानगर रहे हैं। एक हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा। ये तीनों इसकी राजधानी मानी गई है। पहली राजधानी हड़प्पा, दूसरी राजधानी मोहनजोदड़ो, मित्रों तीसरी राजधानी कालीबंगा। विशेष तौर पे हमें ध्यान रखना है कि सैंधव समाज की तीसरी राजधानी कौन सी थी, तो तीसरी राजधानी सैंधव समाज की जो थी वो कालीबंगा थी। सैंधव समाज में खुदाई के दौरान जैसा स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि एक पुरोहित राजा का राजा की एक मूर्ति मिली है। ऐसा माना जाता है कि वहाँ सैंधव समाज में जो शासन था वो शासन एक पुरोहित का था। पुरोहित विद्वान, उसका एक बड़ा स्थान, एक बड़ा उच्च स्थान समाज के अंदर था। पुरोहित वर्ग को बहुत सम्मानीय स्थान उसके अंदर मिला मिला हुआ था और वो एक राजा के रूप में वहीं वो शासन किया करता था। पुरोहित राजा, पुरोहित जो है, पुरोहित जो राजा है वो राजा देवता का प्रतिनिधि माना जाता था। हमारे इतिहास में राजा को देवता का प्रतिनिधि या ईश्वर के प्रतिनिधि के रूप में माना जाता है, क्योंकि राजा के पास सर्वाधिकार सुरक्षित होते हैं। यदि राजा स्वयं किसी कानून का उल्लंघन करता है तो स्वयं भी वो दंड का पात्र होता है। लेकिन तो यहाँ जो राजा पुरोहित है वो जनता से कर वसूला था, कर वसूल किया करता था, उसे कर वसूलने का अधिकार था, क्योंकि शासन को सुव्यवस्थित चलाने के लिए, शासन के विकास के लिए कर एक बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। टैक्स जो होता है लेकर के एक तरीके से धमनियों में जैसे रक्त का प्रवाह होता है, ऐसी ही कहे कि किसी व्यवस्था को चलाने के लिए कर एक बहुत एक रक्त का सा वहाँ काम करता है। शासन व्यवस्था का जो सैंधव काल में आधार था वो धर्म तत्व था।
धर्म तत्व के आधार पर ही वहाँ का शासन व्यवस्था था। शासक जो सैंधव काल के थे वो व्यापार प्रिय थे, उन्हें किसी प्रकार के किसी युद्ध प्रियता उनके स्वभाव में नहीं पाई जाती थी, ना ही आक्रमण का उनका कोई स्वभाव रहा करता था। लेकिन क्या शासक के बारे में या यहाँ के शासन के बारे में तमाम इतिहासकार एक नहीं हो पाते हैं, उनके अलग-अलग विचार होते हैं और उन विचारों में कुछ विचार Mortimer Wheeler, Stuart, Ernest Mackay के आते हैं। मार्टिमर हीलर जो रहे हैं उन्होंने कहा है कि जो सैंधव समाज में मध्यम वर्गीय राजतंत्रात्मक, सैंधव समाज के अंदर मध्यम वर्गीय राजतंत्रात्मक शासन रहा है, ये मार्टिमर हीलर का मानना है। स्टुअर्ट पिगट जो मानते हैं उनका ये मानना है कि सैंधव समाज में पुरोहित वर्ग का शासन था। अर्नेस्ट मेके वही बात कहते हैं लेके उसको नकार, इन दोनों को नकारते हुए वो कहते हैं कि एक प्रतिनिधि शासक के हाथों में था सैंधव जो शासन था, मोहनजोदड़ो का जो शासन था वो एक प्रतिनिधि शासन के हाथों में चल रहा था। देखिए इस प्रकार सैंधव काल के अंदर राजनीतिक स्थिति रही थी। डियर स्टूडेंट्स, सैंधव समाज के अग्रिम जो हमारी चर्चा है वो चर्चा है वहाँ के अंतिम संस्कार परंपरा की, शवाधान परंपरा की, कि अंतिम संस्कार किस प्रकार वहाँ किया जाता था लेके, और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो यहाँ से आते हैं उन प्रश्नों का डिस्कस भी हम लोग करेंगे। शवाधान परंपरा या अंतिम संस्कार वहाँ तीन प्रकार से चलन में था। एक जिसे हम पूर्ण समाधिकरण कहते थे, दूसरा आंशिक समाधिकरण, तीसरा दाह कर्म। इनकी समानता यदि हम करते हैं तो आंशिक पूर्ण समाधिकरण जो है वो मुस्लिम विधि के अनुकूल है और आंशिक समाधिकरण पारसी समाज के अनुकूल है। दाह कर्म जो है वो हिंदू धर्म के अनुकूल है, हिंदू विधि के अनुकूल है। पूर्ण समाधिकरण जो होता था वो इनकी तीनों की डिटेल में आपको बता रहा हूँ पूर्ण समाधिकरण कैसे किया जाता था। पूर्ण समाधिकरण के अंदर अंडाकार या आयताकार कब्र खोदी जाती थी। अंडाकार या आयताकार कब्र खोद करके उसमें शव को सीधा लेटा दिया जाता था और शव के साथ उसके दैनिक उपभोग की जो वस्तुएँ हैं उनको उसके साथ रखा जाता था और उसको दफन कर दिया जाता था। दैनिक उपभोग के साथ हमें यहाँ और भी प्रमाण भी हम आपको बताएँगे, जिसमें हम देखते हैं कि जो लोथल से तीन और कालीबंगा से एक युगल शव के अवशेष मिले हैं। रोपड़ से मनुष्य के साथ कुत्ते के दफन का अवशेष मिला है। इस प्रकार क्या है कि ये मान, क्योंकि कुत्ता पालतू पशु रहा है तो हो सकता है कि मालिक के साथ उसको दफन कर दिया गया हो, एक स्थिति है। और वो युगल के अंदर जो महिला और पुरुष का है, जो इस प्रकार से जो शव हैं जो आपस में लिपटे हुए हैं, उनमें क्या सती प्रथा को प्रचलित करते हैं, यानी कि वो महिला पहले जीवित थी या मरी हुई थी, ये अभी सिद्ध नहीं हो पाया है। यदि ऐसा है महिला जीवित थी तो निश्चित सती प्रथा की ओर वो एक हमें इंडिकेट करेगा, लेकिन अभी ये खोज का विषय है, जब आगामी खोज होगा तो हमारे समक्ष आएगा। लेकिन युगल शव हमें खासतौर पर ध्यान रखना है, लोथल से मिला है, कालीबंगा से भी मिला है, तो कालीबंगा से एक और लोथल से तीन युगल शव हमें प्राप्त हुए हैं। यहाँ मनुष्य के जो दैनिक उपभोग की जो वस्तुएँ हैं उनके साथ शव को दफन किया जाना है, वो जो संबंध रखता है वो एक तरीके से इस सोच की ओर इंगित करता है कि सैंधव समाज के लोग पुनर्जन्म में विश्वास किया करते थे। सैंधव समाज के लोगों का मानना था कि ये व्यक्ति दोबारा जन्म लेगा और जब दोबारा जन्म लेगा तो उन, उसे इन चीज़ों की, इन वस्तुओं की आवश्यकता होगी और वो इनका सदुपयोग कर सकेगा। इस प्रकार की उनकी मान्यता रहा करती थी। इसे हम बोलते थे पूर्ण समाधिकरण। आंशिक समाधिकरण की जो स्थिति है, जिसका चलन पारसी संप्रदाय में आज भी है, कुछ-कुछ मिलता-जुलता हमारे राजस्थान के अंदर एक विशेष संप्रदाय है जिसको हम लोग दादू संप्रदाय के नाम से जानते हैं। दादू संप्रदाय और पारसी समाज के अंदर इस प्रकार का प्रचलन मिलता है। आंशिक समाधिकरण में क्या करते हैं कि जो शव होता है, डेड बॉडी जो है, उसको जंगल में फेंक दिया जाता है या किसी पेड़ से लटका दिया जाता है। पशु पक्षियों के खाने के बाद जो शेष जो अस्थियां बचती हैं, उन अस्थियों को या तो घड़े में या उन अस्थियों को जला करके उनकी राख घड़े में डाल करके उसको दफन कर दिया जाता है। क्योंकि उस स्थिति में शव जो है वो शव का मात्र अंश, अस्थियां अंश के रूप में बसती हैं, इसलिए उनका समाधिकरण किया जाता है, उनको, उनको, उनका दफन किया जाता है, इसलिए इस विधि को आंशिक समाधिकरण के नाम से जानते हैं। इस प्रकार का चलन पारसी समाज में भी है और दादू संप्रदाय के अंदर भी ऐसा है कि वो शव का अंतिम संस्कार नहीं करते हैं, उसको जंगल में फेंक देते हैं। आज भी ये चलन है। तीसरी विधि आती है दाह कर्म। दाह कर्म के अंदर शव को जला करके उसकी राख को घड़े में भर करके उसको दफन कर दिया जाता है, जो कि एक हिंदू विधि के अनुसार है, क्योंकि हिंदू धर्म में आज भी जो देखा जाता है लेकर के कि शव का अंतिम संस्कार किया जाता है, डेड बॉडी को पंच तत्व में विलीन कर दिया जाता है। ये इसके पीछे एक वैज्ञानिक थॉट है लेके, क्योंकि इस प्रकार यदि शवों को आ, कब्र बनाते रहे तो कितनी ज़मीन कम पड़ जाएगी, यानी कि मानिए कि मकान की जगह कब्रिस्तान होंगे। इसलिए एक परंपरा रखी गई है कि शव को पंच तत्व में विलीन कर दिया जाता है, अग्नि को समर्पित कर दिया जाता है और उसको आ, उसकी जो आत्मा है वो परमात्मा में विलीन हो जाती है। तो इस प्रकार क्या है कि दाह कर्म की स्थिति रही है।
अंडाकार जो कब्र के अवशेष हैं वो हमें सुरकोतड़ा से मिलते हैं। मानव युक्त ताबूत, एक ऐसा ताबूत जिसके अंदर एक शव है, वो हमें हड़प्पा से मिला है। हमने भी कहा कि मनुष्य के साथ कुत्ते के दफन का जो अवशेष है वो रोपड़ से मिला है। मनुष्य के साथ बकरा भी दफन किया गया है और उस बकरे के दफन के जो अवशेष मिलते हैं वो मिलते हैं लोथल से। दफन करने की जो परंपरा है उसमें दिशाओं का आधार रखा जाता है। यहाँ north south, south north, east west, west east, मैं आपको इसमें बताऊंगा लेके कि मुख्य रूप से जो आ, उनका सिर और पैर किस दिशा में रखे जाते थे। शव को जो दफन किया जाता था, सामान्यतः ये परंपरा थी कि शव का जो सिर है वो उत्तर दिशा की ओर रहता था और जो उसके पैर हैं वो दक्षिण दिशा की ओर रहते थे। हड़प्पा और कालीबंगा, लोथल और रोपड़, ये स्थल इस दृष्टि से अपवाद सिद्ध हुए हैं। हड़प्पा और कालीबंगा से जो शव का सिर है वो दक्षिण में और पैर उत्तर की ओर मिले हैं। लोथल से जो शव मिला है उसका सिर ईस्ट यानी कि पूर्व में है और जो पैर है वो पश्चिम के अंदर है। रोपड़ से जो शव मिला है उसका जो सिर है वो पश्चिम की ओर है और उसके जो पैर हैं वो पूर्व की ओर है। यानी कि हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल, रोपड़ ये स्थल अपवाद रहे हैं। सामान्यतः परंपरा जो थी वो यही थी, मानी जाती थी कि उत्तर दिशा की ओर जो डेड बॉडी है उसका सिर होना चाहिए और दक्षिण दिशा, दिशा की ओर उसके पैर होने चाहिए। एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ आता है, आर थर्टी सेवन क्या है? हमें विशेष तौर पे ध्यान रखना है कि बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, आर थर्टी सेवन क्या है। तो my dear students, ये आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान है। इस कब्रिस्तान के जो अवशेष, एक बड़ा कब्रिस्तान जो कि लगभग तीन कमरों के बराबर एक माना गया, तीन कमरे के अवशेष यहाँ से मिले हैं जो कि हड़प्पा से मिले हैं। और सामूहिक नरकंकाल, नरकंकालों का काफ़ी इकट्ठा एक ढेरा, और कुएं के पास उनकी जो सीढ़ियाँ हैं, सीढ़ी पर कुछ महिलाओं के बाल और छोटे बाल वहाँ पर मिले हैं खुदाई के दौरान, और वो स्थल है कौन सा, मोहनजोदड़ो। नरकंकाल का होना या कुएं पर सीढ़ी, कुएं की जो सीढ़ियां हैं उस पर बाल का होना, ये निश्चित रूप से शो करता है, एक आक्रमण को शो करता है कि निश्चित इस सभ्यता पर यानी यहाँ पर कोई आक्रमण हुआ है, कोई विदेशी आक्रमण हुआ और उस आक्रमण के द्वारा यहाँ की सभ्यता समाप्त हो गई, यहाँ के लोगों का नरसंहार कर दिया गया। ये यहाँ से इस प्रकार से दफन की एक स्थिति है। हमारी Sindhu Ghati sabhyata में जो नेक्स्ट टॉपिक पर एक हमारी चर्चा जो अब है वो है सभ्यता के विनाश को लेकर की बात।
Sindhu Ghati सभ्यता का जो विनाश हुआ वो किस प्रकार हुआ, वो आज तक भी खोज का विषय है। अभी तक ये तय नहीं हो पाया है कि Sindhu Ghati सभ्यता जो रही है उसका विनाश कैसे है, लेकिन इतिहासकारों ने यहाँ जो बात रखी है वो अपने अवशेषों के आधार पर बात कही है कि किस प्रकार की स्थिति रही है और उन्होंने रीजन जो उसका बताया वो अलग-अलग बताया है। तमाम विद्यार्थियों को ये ध्यान रखना है, टीचर्स ग्रेड के विद्यार्थी चाहे फर्स्ट सेकंड थर्ड ग्रेड के हों, उन्हें विशेष तौर पे ध्यान रखना है कि बाकायदा यहाँ इतिहासकार का नाम दिया जाता है और इतिहासकार के नाम के दे करके वो कारण पूछा जाता है। अब एक चलन इस प्रश्न का इस प्रकार भी है कि बाकायदा सुमेलित कराया जाता है, लेकिन चार ऑप्शन में जो चार जो ऑप्शन, जो ऑप्शन होते हैं हमारे, उन चारों में चार इतिहासकारों के नाम होते हैं और चार उनके कारण होते हैं और उनका आपस में सुमेल कराया जाता है कि बताइए कौन सा कारण किसका था। हमने उसी को ही <clears throat> short में बताने का आपको मैं प्रयास कर रहा हूँ, मैं इस बात को समझा रहा हूँ आपको। ये एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इस सभ्यता का। जॉन मार्शल जो रहे उन्होंने सैंधव सभ्यता का जो कारण बताया है वो बताया है प्रशासनिक शिथिलता, कि प्रशासनिक शिथिलता के कारण सैंधव समाज जो था वो एक समाप्ति की ओर अग्रसर हुआ। ऑरेल स्टाइन जो कहते हैं वहाँ सैंधव जो क्षेत्र रहे हैं उन क्षेत्रों की जलवायु में परिवर्तन हुआ। तो जलवायु में जब जैसे क्लाइमेट चेंज हुआ, उस क्लाइमेट चेंज के कारण क्या हुआ कि वहाँ के लोगों को वहाँ से पलायन करना पड़ा और वो दूसरे क्षेत्रों की ओर चले गए, जिससे वो सभ्यता वहाँ, आ, समाप्त हो गई। अर्नेस्ट मेके, जॉन मार्शल, इनको खुदाई के दौरान दरअसल रेत में वहाँ पानी एक बाढ़ के अवशेष मिले हैं। बाढ़ के अवशेष, वहाँ अवशेष मिलने से इन्होंने तय किया है लेके कि जो रेत की जो परतें एक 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 हल्की हल्की जो परतें मिली हैं, जिससे पता लगता है कि जैसे जब कि, अ, मृदा अपरदन जब होता है, कि जब बहुत पानी का जब भूचाल आता है या नदी जब बहती है तो मृदा अपरदन होता है, तो उस प्रकार के जो अवशेष मिले जिससे सिद्ध होता है कि यहाँ बाढ़ आई है और बाढ़ आने से क्या हुआ है कि सभ्यता समाप्त हो गई है। तो इतिहासकार अर्नेस्ट मेके, जॉन मार्शल जो पक्ष अपना रखते हैं वो ये कहते हैं लेकर के यहाँ बाढ़ आने से सभ्यता समाप्त हुई है। एम आर साहनी, राइक्स और डेल्स, इनका विचार है कि भूतात्विक परिवर्तनों से सभ्यता का नाश हुआ। डी डी कोसाम्बी जो इतिहासकार हुए हैं, इनको खुदाई के दौरान कालीबंगा से या हड़प्पा से इस प्रकार के यहाँ अवशेष ऐसे मिले हैं कालीबंगा से खासतौर पे कि जो किसी का हाथ कटा हुआ है, किसी का पैर कटा हुआ है, किसी का सिर कटा हुआ है, बॉडी जली हुई है, तो वहाँ ऐसा कहा जाता है किसी, आ, विदेशी जो ताकत रही है उसने वहाँ आक्रमण किया है और आक्रमण करके इस बस्ती को जला दिया और वहाँ उसको समाप्त कर दिया। विदेशी आक्रमण जो रहा है, गार्डन चाइल्ड और हीलर जो रहे हैं वो भी विदेशी आक्रमण की बात यहाँ पर रखते हैं। लेकिन आज की चर्चा का विषय आज हमारा इतना ही है। अगला जो हमारी वीडियो क्लास हमारी जो होगी उसमें एक लास्ट टॉपिक जो सैंधव सभ्यता का है वो है हमारी सैंधव सभ्यता के मुख्य स्थल। उन मुख्य स्थलों पर मैं चर्चा करूंगा, उन स्थलों की खोज किसने की और उन स्थलों से कौन से प्रमुख अवशेष मिले हैं। विशेष तौर पे ध्यान रखें, टीचर्स ग्रेड के जितनी भी तैयारी स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही अति महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। तीसरा वीडियो जो आएगा वो आएगा मेरा उसको लेके कि वहाँ के स्थल कौन-कौन से हैं, उन स्थलों पर हमें चर्चा करनी है। किसी विद्यार्थी को यदि किसी भी प्रश्न पर कोई डाउट होता है या कोई प्रश्न है तो वो विद्यार्थी स्क्रीन पर लिखे नंबर को नोट करे। Nine six one zero two three two eight one eight. Repeat कर रहा हूँ, nine six one zero two three two eight one eight. ये व्हाट्सअप नंबर है। इस व्हाट्सअप नंबर पर वो अपना प्रश्न डाल सकता है। कोशिश पूरी मैं करूंगा कि उसका उत्तर उसको दिया जाए लेकर के। बात करना, वार्तालाप करना मोबाइल पर पॉसिबल नहीं हो पाएगा समय के अभाव के कारण। फिर भी विद्यार्थियों को उनके जो उत्तर, उनके जो प्रश्न होंगे उन प्रश्नों को उत्तर देने की मैं कोशिश करूंगा। वो इस व्हाट्सएप नंबर पर अपने प्रश्न को डाल सकते हैं। कोई जिज्ञासा, कोई भी प्रश्न उनका हो तो उस पर पूरा पूरा उत्तर उनको दिया जाएगा। उनकी जिज्ञासा को, आ, उनकी जिज्ञासा जो भी है उस जिज्ञासा की, जिज्ञासा को शांत करने की कोशिश मेरी ओर से की जाएगी। और एक ऐसा प्रयास मेरा रहेगा लेकर के कि आपको, मैं फिर इस बात को कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको जो है इस वीडियो क्लास से मिल सकें। काफ़ी ऐसे विद्यार्थी हैं जो गरीब परिवारों से संबंध रखते हैं, कोचिंग अटेंड कर नहीं पाते। काफ़ी विद्यार्थियों की जो पढ़ाई है इस कोविड नाइन्टीन जैसी त्रासदी के तहत बहुत प्रभावित हुई है। बहुत काफ़ी बच्चों को फ़ोन आते हैं, बहुत फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं। मैं इतना कहना चाहूँगा कि उन्हें फ्रस्ट्रेट होने की कोई आवश्यकता नहीं है। हमें इस त्रासदी से भी लड़ना है, लड़के आगे बढ़ना है। सैंधव समाज को हम लोग पढ़ रहे हैं। सैंधव समाज के लोग सब जो परिवर्तन हुआ करता था, जो प्राकृतिक परिवर्तन था, उस परिवर्तन से लड़ने के लिए अपने आप को उसके अनुकूल बनाते थे। हमें भी उसको अनुकूल अपने आप को बनाना है। समय की एक विशेषता होती है कि समय हमेशा एक जैसा नहीं होता, समय बदलता रहता है। जो समय पहले था वो अब नहीं है, जो समय अब है वो आगे नहीं होगा। समय चलता रहेगा। हमें लगातार चलना है, सफलता की ओर चलना है। आपके लाइक्स, आपके सब्सक्राइब्स जो मुझे ये बताएंगे कि लेकर के कि मैं आपका कितना सहयोग कर पा रहा हूँ, क्योंकि आपके सहयोग के बिना मेरा स्वयं का चलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा लेकर के। यदि आपको मेरी क्लासेस पसंद आ रही हैं, मैं आपकी परीक्षा की तैयारी के अनुकूल आपको तैयारी कराने की कोशिश कर रहा हूं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को आप दबाएं ताकि अग्रिम जो भी नोटिफिकेशन है आपको लगातार मिलता रहे। अभी इसके बाद जो भी टॉपिक आएंगे, अभी आप जो हाल ही में एक एग्जाम आ रहा है, REET वाला पेपर खास तौर पे आ रहा है, तो उसके अंदर पूरा इतिहास की तैयारी यहाँ आपको कराई जाएगी। और मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि आपको सफलता मिले बड़े ही धैर्य के साथ, क्योंकि धैर्य के अभाव में ध्यान रखिए, हमारे इतिहास में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, उस क्रांति की असफलता के पीछे भी मित्रों यही कारण था कि वह धैर्य का अभाव हो गया। क्योंकि जिस दिन जो डेट उस क्रांति की तय की गई थी, उससे पहले ही उस क्रांति को, आ, उसका प्रारंभ हो गया और धैर्य के अभाव ने एक दिशा ही बदल दी। जो दिशा जीत की ओर जा रही थी वो दिशा हार की ओर बदल गई। यानी कि हमारी, हमारे देश के स्वतंत्रता का जो समय था, जो सन रहा 1947, उन्नीस सौ सैंतालीस, यदि उसी समय धैर्य को धैर्य रखा जाता तो हमारे देश की स्वतंत्रता का जो समय होता या जो काल होता, जो वर्ष होता, वो अठारह सौ सत्तावन या अठारह सौ अट्ठावन होता। ये एक स्थिति बनती। अठारह सौ अट्ठावन भी नहीं हो पाता, अठारह सौ सत्तावन में क्रांति मिल जाती यदि धैर्य रखा जाता। इसलिए मेरा आप सभी से निवेदन है विद्यार्थियों से कि आप धैर्यपूर्ण तरीके से अपनी तैयारी कीजिए। कोई भी प्रश्न आपका हो तो nine six one zero two three two eight one eight, छियानवे दस दो सौ बत्तीस आठ सौ अट्ठारह पे आप अपना मैसेज छोड़ दीजिए, आप अपना प्रश्न छोड़ दीजिए, उसका आंसर आपको मिलेगा निश्चित रूप से। आज की चर्चा हमारी क्लास की यहीं समाप्त होती है। आप सभी की सफलता की मंगल कामना के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।